हेलो फ्रेंड्स, मैं अनीता स्वागत करती हूँ आपका Barna cooking house में। फ्रेंड्स, आज हम vrat special बनाएंगे आलू की टिक्की, वो भी कच्चे आलू से, कम घी में, बहुत ही healthy और tasty, इतनी कि आप हर व्रत में यही बनाकर खाना चाहेंगे। इसके लिए हमने ली यहाँ कच्चे आलू। यहाँ मैंने दो कच्चे आलू लिए हैं। अभी मैं इसको करूँगी ग्रेट। आप चाहे तो बारीक वाले ग्रेटर से ग्रेट कर सकते हैं, आप चाहे तो मोटे वाले से भी ग्रेट कर सकते हैं। बारीक वाले से क्यों का ये फ़ायदा होता है कि ये बहुत जल्दी गल जाते हैं। तो यहाँ मैंने इनको ग्रेट कर लिया। अभी मैं इनको वॉश करूँगी। इसका स्टार्च जो है निकालना है, दो से तीन बार इनको वॉश करना है। तो मैंने कर लिया वॉश, इनका पानी जो है सारा हमने निकाल लिया है। तो ये देख सकते हैं इसमें स्टार्च बिल्कुल भी नहीं है। अभी हम इसमें मिलाएंगे कुछ मसाले। मसालों में जो भी आप खाते हैं व्रत में वो ऐड कर सकते हैं। यहाँ मैं अदरक और हरी मिर्च दरदरी सी पिसी हुई इसमें डाल दे रही हूँ और चार चम्मच डालूंगी इसमें मैं Singhada ka aata। आप Kattu ka aata, राजगिरी का आटा या फिर जो चावल समा के चावल होते हैं उसका आटा भी इसमें यूज़ कर सकते हैं। तो मैं यहाँ Singhada ka aata ऐड कर रही हूँ, चार चम्मच इसमें मैं मिलाऊंगी और बिना पानी डाले हुए इसको हमने डो बनाना है। नमक डाल देते हैं टेस्ट के अकॉर्डिंग। बस मैं इतने ही मसाले खाती हूँ व्रत में और इतने ही यूज़ कर रही हूँ। आप जितने भी खाते हो, जो भी मसाला खाते हो ऐड कर सकते हैं। बस इसको बिना पानी डाले हुए हमने एक डो बनाना है, जैसे हम पकौड़े का डो बनाते हैं पकौड़ा बन, पकौड़े के लिए, बस वैसे ही हमने इनको मिक्स करना है अच्छी तरह से, क्योंकि जो आलू हैं नमक डालने के बाद बहुत सारा पानी छोड़ते हैं, तो इसलिए हमने इसमें पानी नहीं डालना है। अगर आपको लगे कि ये बहुत पतला हो गया तो आप इसमें और थोड़ा सा आटा मिलाकर इसको गाढ़ा कर सकते हैं। तो ये देख सकते हैं कितना अच्छा ये मिक्स हो चुका है। तो यहाँ हमने क्या किया, बस एक छोटी चम्मच घी, बहुत ही कम घी में हम बनाने वाले हैं ये नाश्ता। तो एक छोटी चम्मच हमने इसमें घी डालकर तवे के ऊपर फैला दिया। तो अभी हम क्या करेंगे, यहाँ हाथ में लगाएंगे थोड़ा थोड़ा सा पानी, या तेल भी लगा सकते हैं आप। तो थोड़ा थोड़ा पानी लगाकर इसकी छोटी छोटी सी टिक्कियाँ बना लेते हैं। छोटी छोटी टिक्कियाँ मैं इसलिए बोल रही हूँ आपको बनाने के लिए क्योंकि एक तो ये जल्दी बन जाएंगी और नंबर दो इनको पकने में भी आसानी होगी और क्रिस्प बनेगी, बहुत ही tasty लगती है जो क्रिस्प टिक्कियाँ होती हैं। आप मोटी मोटी अगर बनाएंगे तो वो घी भी ज़्यादा अब्जॉर्ब करेगी और time भी उनको ज़्यादा लगेगा पकने में। इसीलिए मैं आपको रेकमेंड करूँगी आप छोटी छोटी सी टिक्कियाँ इसकी बनाएं और पतली पतली सी हो, ज़्यादा मोटी ना हो, ताकि जल्दी से बन जाए। क्योंकि व्रत में तो वैसे भी जल्दी जल्दी से बनी हुई जो चीज़ है वही अच्छी लगती है। फटाफट से भूख लगी हो और बनाकर खा ली। बस ये बहुत ही जल्दी बन जाती है, मैक्सिमम टेन मिनट इनको लगते हैं। ये देखिए अभी दो मिनट ही हमने इनको एक साइड से पकाया तो ये बहुत अच्छी तरह से ब्राउन हो चुकी है। इनको पलटा देते हैं। बस मैक्सिमम पूरे पाँच मिनट में ये टिक्कियाँ जो है बन जाती हैं। ये देख सकते हैं आप। तो बस इनको ऐसे ही हमने सभी टिक्कियों को उल्टा लेना है। तो सारी टिक्कियाँ हमने उल्टा ली हैं और दूसरी साइड से भी हो चुकी हैं। तो इनको हमने निकाल लिया एक प्लेट में और गर्मा गर्म इनके ऊपर डालेंगे हम दही। आप चाहे तो कोई भी चटनी इसमें डाल सकते हैं। मैंने दही लिया था, दही को मैंने अच्छी तरह से फेंट लिया, इसमें गुठली नहीं है दही में बिल्कुल भी। तो मैं तो दही के साथ ही इनको एंजॉय करती हूँ, बहुत ही tasty लगती हैं। बिना चटनी से के भी ये बहुत बढ़िया बनकर तैयार होती हैं ये टिक्कियाँ।
तो बस दही डालने के बाद इस पर डालेंगे हम थोड़ा सा धनिया कटा हुआ, बारीक चॉप किया हुआ। हमने दही में कुछ भी नहीं डाला है, फीका दही है हमारा। तो थोड़ी सी मैं इसमें डाल दे रही हूँ हरी मिर्च बारीक चॉप की हुई और थोड़ा सा ही मैं इसमें डालूँगी नमक। नमक आपने व्रत वाला ही खाना है इसमें। तो ये लीजिए, ये टिक्कियाँ बनकर हमारी रेडी हैं। बस खाइए, एंजॉय कीजिए। पूरे व्रत आप इसी रेसिपी को एंजॉय करेंगे जब आपने एक बार इनको बनाकर खा लिया। और कैसी लगी मुझे कमेंट ज़रूर कीजिएगा। और भी हमने और व्रत वाली रेसिपीज़ बनाई है जिसका लिंक आपको आई बटन में मिल जाएगा। मिलते हैं अगली वीडियो में। Bye friends.